हे गाइस, ये ब्यूटीफुल सा गाउन मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो देखिए ये गाउन मैंने बनाया है, ये ऑफ वाइट फैब्रिक मैंने लेकर इसको रेडी किया है। तो मैं आप लोगों को कोशिश करूँगी आसान तरीके से इसको समझाने की। तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। तो मैं आप लोगों के साथ ये सिंपल सा गाउन आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इस गाउन को। ओके, तो देखिए फ्रेंड्स, इस गाउन को मैं बनाने के लिए ये मैंने क्रैप फैब्रिक लिया है। ये फोर मीटर फैब्रिक है। तो आप लोग ध्यान से देखिए मैंने कितना फैब्रिक लिया है, ये मैं बताती रहूँगी स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को। तो ये क्रैप फैब्रिक है लाइनिंग के लिए, और ये जॉर्जेट फैब्रिक लिया है मैंने सिक्स पॉइंट फाइव मीटर यानी कि साढ़े छः मीटर, ठीक है। तो इसके अंदर हम लाइनिंग इस्तेमाल करेंगे। और ये देखिए ये मैंने नेट फैब्रिक लिया है और ये मैंने साढ़े तीन मीटर फैब्रिक लिया है, ठीक है। तो इसको हम बॉर्डर के रूप में इसको इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो आप लोग इसको नेट में भी बना सकते हैं, मैंने इसमें जॉर्जेट फैब्रिक लिया है। तो चलिए इन दोनों को अब हम साइड में रख देते हैं। सबसे पहले हम अपने लाइनिंग में जो है कट कर लेते हैं। तो देखिए ये मैंने अपने अपर बॉडी के अकॉर्डिंग इसको निकाल दिया है। ये फोर फोल्ड है इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ से हम लगा देते हैं सबसे पहले एक एक इंच का एक निशान, ठीक है, क्योंकि हम इसमें कॉलर लगाने वाले हैं। तो हम इसमें एक इंच का सबसे पहले इस तरह से निशान लगाकर ऊपर की तरफ इसको छोड़ देते हैं। अब हम इसमें यहाँ पर अपना जो शोल्डर है वो लगा देते हैं। सेवन इंच का शोल्डर है मेरा, तो मैं एट इंच पे लगा रही हूँ, एक इंच एक्स्ट्रा लेकर। और यहाँ पर देखिए मैं पौने सात इंच पे अपना आर्म होल लगा रही हूँ और मेरी लेंथ जो है वो फिफ्टीन इंच की है, एक इंच मैंने इसमें एक्स्ट्रा ले लिया है, तो सिक्सटीन इंच पे लिया है। तो यहाँ पर देखिए मैं सेवन इंच पे ही लगाऊंगी, एक इंच पीछे कर दूँगी फ्रंट के आर्म होल के लिए। अब हम इन दोनों को इस तरह से ज्वाइन कर देते हैं, इस तरह से। तो ये हो गया अभी ज्वाइन। अब हम यहाँ से अपना चेस्ट लगाएंगे, जो कि मेरा थर्टी सिक्स का चेस्ट है, उसका हम डिवाइड करेंगे फोर्थ में, तो ये मेरा नाइन इंच पे यहाँ पर लग जाएगा। तो ये एक इंच जो है ये देखिए ये हमारा मार्जिन के लिए है। हम हम यहाँ पर भी इसी तरह से करेंगे। ट्वेंटी एट की मेरी वेस्ट राउंड है, उसका डिवाइड करेंगे हम फोर्थ में। तो यहाँ पर मैं लगा दी हूँ मेरा, और डेढ़ इंच मैंने इसमें मार्जिन भी ले लिया है, ठीक है। आपका जितना भी हो आप उतना लगा सकते हैं। तो इस तरह से मैंने शेप पट्टी रखते हुए इसको ज्वाइन कर दिया है और ये आर्म होल का हम इसमें शेप दे देते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अब ये देखिए गले की चौड़ाई में लगा रही हूँ पौने तीन इंच पे, यहाँ पर एक इंच मैं इसको शोल्डर डाउन कर रही हूँ और ये हमारा बैक वाला है, ठीक है। एक इंच हमारा ये ऊपर उठेगा, इसलिए मैंने एक इंच का निशान लगाया था। तो देखिए मैं यहाँ पर टू पॉइंट फाइव इंच पे लगा रही हूँ, यानी कि ढाई इंच पे गले की चौड़ाई, और ये हमारा फ्रंट हो गया, ठीक है। ये देखिए ये फ्रंट का नेक हो गया हमारा। यहाँ पर हम अपना कॉलर अटैच करेंगे और ये जो बैक नेक है इसमें भी हम इस तरह से इसको शेप दे देंगे। ये बैक है हमारा, ओके। तो इसको देखिए कट कर लेते हैं यहाँ से। तो सबसे पहले देखिए मैं बैक पीस कट कर रही हूँ इस तरह से। अब ये जो बैक है इसको हम बाहर निकाल देते हैं और ये जो फ्रंट का नेक है और इसका जो शोल्डर है और इसका जो आर्म होल है ये हम कट कर देते हैं इसको। ये देखिए ये अब हमारा हो गया। ये अपर पार्ट जो है ये हमारा इस तरह से जो है वो रेडी हो चुका है। अब इसी को रख के हम अपने मेन फैब्रिक में कट करेंगे। तो मेन फैब्रिक में देखिए कैसे कट करी हूँ मैंने, ये आप लोगों को बता देती हूँ। ये देखिए ये मैंने कैसे लिया है, ये कितने इंच का लिया है ये मैं आपको ज़रूर बताऊँगी, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं ये पिन निकाल देती हूँ यहाँ से। ये बैक है हमारा, ठीक है। ये देखिए इस तरह से मैंने लिया है गाइज़। ये देखिए ये मैंने इसको डिवाइड कर दिया है। ये मेरा नेट फैब्रिक जो है इसमें मैंने इस तरह से डिवाइड कर दिया है। तो देखिए ये जो नीचे जो बॉर्डर लगा हुआ है ये देखिए ये साढ़े तीन इंच का है और ये जो ऊपर लगा हुआ है ये साढ़े सात इंच का है। जो बाकी का जो बचता है वो मैंने इसमें जॉर्जेट में इसको लगा दिया है, ठीक है। तो मैंने इसको डिवाइड कर दिया है इस तरह से बिल्कुल अपने अपर पार्ट के अकॉर्डिंग, ओके। तो ये देखिए ये बैक है हमारा। अब इसको हम इस तरह से चारों तरफ से इसको अटैच कर देंगे। यहाँ से हम इसको सिलाई लगाकर अटैच कर देंगे। अब ये देखिए ये फ्रंट है हमारा। ये फ्रंट में भी मैंने बिल्कुल इस तरह से डिवाइड कर दिया है अपना जो फैब्रिक है जॉर्जेट फैब्रिक और हमारा जो नेट फैब्रिक है इसको मैंने इस तरह से लगाकर इसको इसमें कट कर लिया है, ठीक है। तो ये देखिए अभी मैंने इसको चारों तरफ से सिल दिया है। ये देखिए अब देखिए नीचे हमें एक लेयर लगानी होगी, जैसे कि हम घेर बनाने वाले हैं। तो देखिए ये मेरा जो है सेवनटीन इंच का है, यानी कि सत्रह इंच का है ये मेरा। तो हम इसको डबल कर देते हैं, इतना फैब्रिक हम इसमें लेंगे। तो फिफ्टी सेवन इंच की मेरी फुल लेंथ है गाइस। तो हम अपर पार्ट इसका माइनस कर देते हैं तो हमारा बचता है फोर्टी टू इंच। तो फोर्टी टू को हम तीन भाग करेंगे, फोर्टी टू में हम तीन भाग निकालेंगे क्योंकि हम तीन लेयर लगाने वाले हैं। तो मेरा एक भाग में जो है वो फोर्टीन इंच आ रहा है। हम डिवाइड कर दिए हैं तीन से थ्री से, ओके। तो एक लेयर जो है वो मेरा फोर्टीन इंच का है, ठीक है। तो देखिए ये फोर्टीन इंच को मैं कैसे लूँगी अभी, ये देखिए इसको हमें फोर्टीन इंच इसकी चौड़ाई लेनी है, मगर मैं इसको ट्वेल्व इंच का ही लूँगी। तीन इंच का जो है मैं इसमें बॉर्डर लगाऊंगी, ठीक है। तो देखिए मैं अच्छे से आप लोगों को समझा देती हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए ये अभी मैंने क्या किया है, यहाँ से देखिए टू इंच कम लिया है, फोर्टीन इंच का है ये मेरा। तो मैंने इसको ये देखिए ये जो फैब्रिक है हमारा, इसका बॉर्डर हम यहाँ पर तीन इंच का लगाएंगे, ठीक है। ये जो बॉर्डर मैंने लिया है ये तीन इंच का है, ठीक है। अब देखिए ये हमारा फोर्टीन इंच का हो चुका है, ओके। ये फिफ्टीन इंच है, ठीक है। एक इंच मैंने इसमें मार्जिन भी लिया है, तो ये फिफ्टीन इंच हो गया है, ओके। बिल्कुल इसी तरह से हमें सारे बॉर्डर को इसी तरह से तैयार करने हैं, ठीक है। इस तरह से तीन इंच का बॉर्डर हमें लगाना है और पूरा फोर्टीन इंच हमें इसको इस तरह से रेडी कर देना है। तो यहाँ से हम इसको गैदर्स बनाएंगे और इसमें हम इसको ज्वाइन कर देंगे। तो चलिए उससे पहले हमें इसको ये बॉर्डर को इसके अंदर ज्वाइन करना होगा। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसको गैदर्स भी बना दिए, ये बॉर्डर्स भी मैंने इसको ज्वाइन कर दिया है। अब इसको हम इसके साथ जोड़ देंगे, पर उससे पहले हम इसके ऊपर एक और फ्रिल लगाएंगे। ये देखिए ये मैंने इसको डबल कर दिया है, ये जॉर्जेट फैब्रिक में बनाया है मैंने। ये देखिए ये इस तरह से डबल है, इसको मैंने यहाँ से इस तरह से गैदर्स बनाने हैं और इसके ऊपर यहाँ से रख देना है, ठीक है। अब जो पहला लेयर है इसको ये आप लोगों को समझ में आ जाएगा, तो बाकी के जो लेयर है वो बहुत ही आसान हो जाएगा आप लोगों को समझना। तो ये देखिए ये गैदर्स मैंने बना दिए। अब इसको इसके ऊपर रखते हुए हम इसमें सिल देंगे और इस वाले पार्ट को हम इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ से इन सबको जोड़ देंगे एक दूसरे के साथ, ठीक है। तो देखिए इस तरह से मैंने इसको जोड़ दिया। I hope कि ये समझ में आ गया आप लोगों को। अब जो बाकी के जो हमारे दो लेयर है फोर्टीन इंच के, वो हम बिल्कुल इसी तरह से रेडी करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला जो लेयर है वो आप लोग समझ जाएंगे, तो आप लोगों को ये बाकी के जो लेयर है वो समझ में आ जाएगा, ठीक है। फोर्टीन इंच का हमारी चौड़ाई है और इसका जो लेंथ लेना है हमें इसके अकॉर्डिंग लेना है डबल में, ठीक है। ये देखिए इस तरह से मैंने अपने बॉर्डर को रेडी कर दिया है, ठीक है। ये देखिए मैं इसको पूरा आप लोगों को नीचे तक दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको रेडी कर दिया है। ओके गाइस, देखिए ये मैं खोल कर भी आप लोगों को दिखा रही हूँ। आप लोगों को कितना लेयर लगाने हैं ये देखिए आप लोगों, ये तीन इंच का ही लिया है मैंने, सब तीन इंच के ही लिए हैं मैंने बाकी के बॉर्डर। ओके, तो देखिए अच्छे से दिखा रही हूँ मैं आप लोगों को, समझ में आ जाएगा आप लोगों को गाइस। ओके, तो अभी देखिए अब हम क्या करेंगे इसके ऊपर। अब ये जो है हमारा ये बैक है, ये हमारा फ्रंट है, ठीक है। अब इसका जो लाइनिंग है वो कट कर लेते हैं, इसका घेरा। तो जो देखिए गाइस जो घेरा कट करने वाले हैं वो मैं अम्ब्रेला में कट करूँगी इसका, ताकि ये इसका जो घेर है वो मुझे अच्छा मिले। तो ये फोर मीटर फैब्रिक लिया है मैंने लाइनिंग के लिए, तो ये मेरा पूरा फैब्रिक यूज़ हो चुका है। ओके, ये देखिए इस तरह से हमें इसको ट्रायंगल में फोल्ड कर लेना है, जैसे हमें हम अम्ब्रेला फ्रॉक कट करते हैं बिल्कुल वैसे ही।
तो देखिए यहाँ से हम अपना वेस्ट राउंड लगाएंगे। ये देखिए सबसे पहले तो एक लेयर उठाएंगे। ये देखिए ये हमारा यहाँ से हम इसको मेजर करेंगे तो ये 17 इंच का आ रहा है, तो उसका आधा हम यहाँ लगाएंगे साढ़े आठ इंच पे, ठीक है, 8.5 इंच। और यहाँ से हम इसको इस तरह से गोलाई में निशान लगाएंगे ताकि ये अच्छे से हमारे फिनिशिंग में गोलाई में आ जाए। तो ये देखिए ये हमारा इस तरह से सर्कल बन गया, ठीक है। अब भी इसी तरह से लगाइए। अब यहाँ से हम इसको मेजर करते हैं, हमें ये साढ़े आठ इंच का चाहिए तो ये बराबर है हमारा, तो इसको कट कर देते हैं। ये साढ़े आठ इंच पे हो चुका है। अब इसको मैं थोड़ा सा ऊपर करके आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो देखिए गाइस यहाँ पर हमारा जो फैब्रिक है वो कम है, तो आगे देखते रहिए हम इसमें क्या करेंगे। ये देखिए मैंने अपर पार्ट को इस तरह से माइनस कर दिया। 57 की मेरी लेंथ है, इसमें एक इंच मैंने एक्स्ट्रा लेकर इसको 58 इंच पे लगा दिया है। अब इसी निशान को हम इस तरह से गोलाई में लगा देते हैं, ठीक है। आप लोगों को अम्ब्रेला फ्रॉक कट करने नहीं आता है तो चैनल पर वीडियो अवेलेबल है, प्लीज़ देख लीजिएगा आप लोग। तो देखिए इस तरह से मैंने इसको निशान लगा दिए हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारा फैब्रिक कम है, ये जो फैब्रिक बचा हुआ है इसको हम यहाँ पर ज्वाइन कर देंगे। यहाँ से सबसे पहले तो कट कर देते हैं, फिर मैं आप लोगों को बताती हूँ हम इसको कैसे करेंगे। ये देखिए यहाँ से कम है हमारा फैब्रिक। अब ये जो बचा हुआ फैब्रिक है इसको हम यहाँ पर ज्वाइन कर देंगे इस तरह से, ठीक है। यहाँ से थोड़ा सा ये कम है, नीचे वाला ले लेते हैं इस तरह से। ये देखिए अब ये हमारा बराबर हो जाएगा, ओके। तो देखिए ज्वाइन करके मैंने इसको कट कर लिया है, ये देखिए। ओके गाइस, तो चलिए अभी यहाँ से पिन निकाल देते हैं और इसको हम अपने मेन जो हमारा पार्ट है उसके ऊपर रखते हुए इसको सिल देंगे। ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर इस तरह से हमें रख देना है और इसको एक सिलाई लगा देना है, बस हो गया ये हमारा। ये देखिए इसको मैंने लगा दिया अभी, ये देखिए ये हमने लगा दिया है। अब ये हमारा रेडी है गाइस। इसके ऊपर देखिए अभी मुझे अपनी ज़िप लगाना है और शोल्डर जॉइन करना है। मैं सबसे पहले तो इसके ऊपर ज़िप लगा दूंगी, उसके बाद ही इसके ऊपर जो है अपना जो दूसरा वाला पार्ट है उसको इसके ऊपर रखूँगी। ये देखिए ये वाला, इसको शोल्डर में इस तरह से जोड़ दूँगी, ठीक है। तो चलिए ज़िप लगा देती हूँ और शोल्डर भी जोड़ देती हूँ, फिर आप लोगों को बता देती हूँ, ठीक है। तो देखिए इस तरह से मैंने शोल्डर जोड़ दिया और ये मेरी ज़िप यहाँ से इस तरह से ये लग गई, ओके। तो अब देखिए गाइस इसकी साइड के हम सिलाई लगा देते हैं। एक इंच का मैंने मार्जिन रखा था अपने चेस्ट में और वेस्ट राउंड में मैंने डेढ़ इंच का रखा था। तो मैं इसकी साइड की भी सिलाई लगा देती हूँ, जैसे बेसिक हम सिलाई लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए पूरा मैंने आप लोगों को बता देती हूँ। ये देखिए नीचे तक मैंने इसको इस तरह से लगा दिया है। ये देखिए ये घेरे में भी मैंने इस तरह से फोल्ड कर दिया है, ठीक है।
ये देखिए अच्छे से बता रही हूँ मैं आप लोगों को खोल कर। ये देखिए ये अब हमारा रेडी हो चुका है। तो चलिए इसकी स्लीव अब मैं कट करना आप लोगों को बता देती हूँ। बहुत ही सिंपल है इसकी स्लीव भी, ठीक है। ये देखिए स्लीव के लिए मैंने इस तरह से फोर फोल्ड कर दिया है। ट्वेंटी फाइव की स्लीव है गाइस, मैंने इसको डिवाइड कर दिया है और कितने हिस्सों में डिवाइड किया है ये भी देख लीजिए आप लोग। तो देखिए सबसे पहले तो हम अपना चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे, उसमें हाफ इंच माइनस करेंगे। यहाँ पर मैं लगा देती हूँ साढ़े आठ इंच पे और यहाँ से मैं लगा रही हूँ तीन इंच पे इस तरह से। ये देखिए ये हमारा इस तरह से निशान बन गया। अब इसको हम यहाँ से तिरछे में लगा देंगे, ठीक है। तो अब देखिए मैं इस तरह से सीधा सीधा ही लूँगी, इसमें मैं स्लीव राउंड नहीं लगाऊंगी। क्यों नहीं लगाऊंगी ये भी आप लोग देखिए। तो इस तरह से मैंने स्लीव को शेप दे दिया है। अब इसको हम कट कर लेते हैं। तो चलिए इसको कट कर देते हैं, फिर आप लोगों को बताती हूँ इसमें अब हम क्या करेंगे। ये देखिए ये अब हमारा कट चुका है। ये सेंटर का नोच लगा देते हैं इस तरह से और इसमें रॉन्ग और राइट साइड फैब्रिक का निशान भी लगा देते हैं इस तरह से। और ये जो हमारा फ्रंट है यहाँ पर भी हम इसको कट कर लेंगे। ये देखिए ये फ्रंट है हमारा, इसको हम यहाँ से कट कर देते हैं। ये फ्रंट हो गया अभी हमारा। यहाँ पर एक नोच लगा देते हैं। ये रॉन्ग साइड फैब्रिक है हमारा इस तरह से। और अब हम यहाँ से एक नोच लगा देते हैं ताकि ये हमें पता रहे हम इसको फ्रंट में ही लगाना है। अब देखिए गाइस यहाँ पर ये जो नीचे है हमारा बॉटम, इसमें हम ये देखिए यहाँ पर इसको हम एक स्टिच लगा देंगे, रफ स्टिच। इसमें हम गैदर्स बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से गैदर्स बनाना है। जितना आपका स्लीव राउंड है उतना गैदर्स आप इसमें बना सकते हैं। मैंने टेन इंच पे किया है इसको, ये देखिए टेन इंच पे है ये। आप देखिए गाइज यहाँ पर मैं एक तीन इंच का बॉर्डर ले रही हूँ। ये जो मेरा नेट फैब्रिक है इसको मैं यहाँ पर लगाऊंगी। जितना मेरा स्लीव राउंड है उतना ही मैं इसमें लूँगी, ठीक है। और इसके ऊपर भी हम इसी तरह से एक फ्रिल रखेंगे जिस तरह से हमने अपने मेन पार्ट पर रखा था। ये देखिए ये चार इंच का है, ये सिलने के बाद साढ़े तीन इंच का हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इस तरह से मैंने इसको सिल दिया अभी, ओके। ये देखिए ये रेडी है अभी। अब देखिए जो बाकी बचा हुआ हमारा फैब्रिक है वो हम इसको इससे यहाँ पर रख देंगे, ठीक है। आप जितना चाहे इसमें फैब्रिक ले सकते हैं, डबल डबल ट्रिपल, ठीक है। तो मैंने तीन गुना फैब्रिक लिया है, अपने स्लीव राउंड से तीन गुना फैब्रिक मैंने इसमें ले लिया है, ठीक है। तो यहाँ से हम इसको देखिए हाफ इंच पे इस तरह से फोल्ड कर देंगे क्योंकि हम इसमें तीन सौ जितनी इलास्टिक इसमें इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। ये देखिए अब हम यहाँ पर ये देखिए ये मैंने इलास्टिक ले लिया है, ये मैंने टेन इंच की इलास्टिक लिया है गाइस, ठीक है।
ये मैंने मार्जिन के साथ लिया है, ठीक है। अब इसको हम अपने पिन में डाल देंगे इस तरह से और इसको इसके अंदर इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। ये देखिए मैं इसके के अंदर डाल देती हूँ, फिर आप लोगों को बताती हूँ, ठीक है। ये देखिए डाल दिया है मैंने अभी। अब ये पिन निकाल देते हैं यहाँ से। अब देखिए इसको हम यहाँ से इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसको इसके अंदर ही छोड़ देंगे और यहाँ से हम साइड की इसमें सिलाई लगा देंगे, ठीक है। तो देखिए दोनों स्लीव इस तरह से मैंने रेडी कर लिए हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल सी स्लीव हमारी ये रेडी हो चुकी है, ठीक है। तो दोनों स्लीव देखिए, जैसे हम बेसिक हम अपनी कुर्ती में स्लीव अटैच करते हैं बिल्कुल वैसे ही अटैच करना है हमें। अगर आप लोग बिगनर्स हैं तो पिछली वीडियो ज़रूर देखिए, आप लोगों को ज़रूर ये समझ में आ जाएगा। तो इस तरह से देखिए स्लीव मैं इसमें अटैच कर देती हूँ, फिर इसके बाद कॉलर आप लोगों को लगा कर दिखा देती हूँ। तो देखिए दोनों स्लीव मैंने इस तरह से अटैच कर दिए हैं, ये देखिए इस तरह से दोनों स्लीव हमने अटैच कर लिए हैं। अब देखिए ये जो कॉलर है ये मैंने सिंपल सादी पट्टी लेकर इसको इस तरह से फैब्रिक पे रेडी कर लिया है। कॉलर वाली वीडियो ज़रूर देखिए आप लोग, ये कॉलर लगाना आप लोगों को ज़रूर समझ में आ जाएगा। तो ये देखिए यहाँ से हम इसको ये ज़िप को खोल लेते हैं और यहाँ से हम अपने कॉलर को लगाना शुरू कर देते हैं और इसको इस तरह से लगा देंगे, ठीक है। तो चलिए देखिए ये मैंने कॉलर इसमें लगा दिया, ये स्लीव हमारी रेडी है और ये जो ब्यूटीफुल सा हमारा गाउन है ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। यहाँ पर मैं इस तरह से हुक लगा दूंगी इसमें, तो ये रेडी हो जाएगा गाइस। आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को समझ में आ गई होगी। देखिए गाइस मुझे कमेंट जो है वो बहुत ही अजीब से कमेंट आते हैं। जब तक मैं कोई कोई डिज़ाइन कॉपी नहीं करूँगी तो मैं आप लोगों को कैसे बताऊँगी कि वो डिज़ाइन कैसे बनेगी। तो ये मेरा काम है, मुझे किसी और कोई और डिज़ाइन लेना और आप लोगों को ये कैसे बनेगा ये बताना। प्लीज़ आप लोग हेट कमेंट करना बंद कीजिए, ओके। तो ये मेरा काम है आप लोगों को सिखाना कौन सी डिज़ाइन कैसे बनती है, ओके। तो प्लीज़ अच्छे कमेंट कीजिए और मुझे भी थोड़ा सा हौसला दीजिए ताकि मैं आप लोगों को अच्छी अच्छी डिज़ाइन आप लोगों को सिखा सकूं, ठीक है। तो प्लीज़ हेट कमेंट करना बंद कीजिए। तो डिज़ाइन कॉपी नहीं होगी तो आप लोगों को कैसे मैं आप लोगों को सिखाऊंगी, ओके गाइस। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और डिज़ाइन के साथ आप लोगों के साथ। तो आप लोग भी मुझे इंस्टाग्राम पर नई डिज़ाइन भेजिए, मैं आप लोगों को उसको समझाने की कोशिश करूँगी। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। बाय, अल्लाह हाफिज़।